Hello dear friends, so once again welcome back to my YouTube channel मैं आपका समय ज़्यादा ना लेते हुए और बहुत ही सटीक information और analysis के बाद आपको बताना चाहता हूँ Sir, finally X group और Bye group की cut-off क्या रहने वाली है? उसका क्या scene होगा? मैं directly आपको बता दूँ यद X group मैं exact कोई भी नहीं बता सकता आप भी जानते हैं हम सारे लोग teachers community से बिलॉंग कर रहे हैं इसका मतलब प्यारे साथियो analysis के basis पर बिल्कुल गलत नहीं होगा यद मैं X group की बात करूँ तो directly आपको ना घुमाते हुए यद आपके marks सच में 29 से 33 के बीच में आ रहे हैं 30 से लेके 33 के बीच में आ रहे हैं तो आप written examination में qualify कर चुके हैं आप ये बात समझ लीजिए पेपर का level बहुत hard था प्यारे साथियो यद एक दो shift simple आई है यद 30 और 31 को आप कह रहे हो कि सर shift बहुत simple आई थी सेम रहा है बरकरार रहा है दो या तीन shift को छोड़ दिया जाए दो दिन की बात छोड़ दी जाए जो last के days थे वहां level थोड़ा कम हुआ है मैं finally बताना चाहता हूँ X group जिनके 30 से लेके 33 आ रहे हैं वो confirm समझ ये बिलकुल अपने आपको इससे कम ही हो सकता है ज्यादा नहीं होगा मैं फिर repeat कर रहा हूँ 30 से लेके 33 मैं फिर से repeat करता हूँ 33 से उपर cut off X की नहीं जाएगी बहुत बहुत deeply मैंने community post पर बच्चों से उनके marks मगा करके analysis करने के बाद मैं बता रहा हूँ 30 से 33 और बाई गुरूप की cut off प्यारे साथियो 32 से लेके 35 बाई गुरूप की cut off 32 से लेके 35 तक रहने वाली आप समझ लीजेगा सचमेद आपके 35 नमरा रहे हैं आपको पूरे दम से face second की त्यारी करनी चाहिए X गुरूप की cut off 30 से 33 और बाई गुरूप की cut off 32 से 35 और ये डेटेल एक एनालिसिस के साथ डीपली एनालिसिस के साथ मैं आपको repeat करता हूँ तो sir X गुरूप final 33 बाई गुरूप highest but 35 cut off होगी पहरे साथियो थैंक्यू सो माच जै हिंग जै भारत